ओ, वह क्या था? वे क्या तुम्हारे पीच थें? अभी क्या हुआ? हाँ, वे मेरे ही भीच थें और वे हवा द्वारा उड़ाए लिए जा रहे थें ताकि वे नए ठान पर पहुँच सकें तथा तुम्हारे समान स्वस्थ पौधोंग में बढ़ सकें यह तो दिन पर दिन दिल जस्प बनता जा रहा है इसे क्या कहते हैं? मुझे इसके बारे में कुछ और बताओ ज़रूर यह प्रक्रिया बीजों का बिखराव कहलाती हैं तथा मेरे इस कार्य के लिए हवा द्वारा बिखराव कहा जाता है यदि मेरे बीज हलके होने के बदले कंटीले होते तो कोई गुजरता हुआ प्रानी उसे ले जाता वह कैसे? तो बीज उसके शरीर के रेशों में शिपक जाता तथा बाद में दूसरे स्थान पर गर्शित कोगर गिर जाता यदि हम पानी के भीतर होते तो क्या होता? ऐसे स्थान पर जहां कोई रेशेदार प्रानी ही न हो पिर क्या? यह तो बड़ा महत्पूर्ण प्रश्न है तब ये बीज पानी द्वारा छितराए जाते इस मामले में बीज पानी में बहकर दूसरे स्थान पर पहुँचकर उगने लगता कितना अच्छा मैं भी तेरना चाहता हूँ हम यकीनन इस ग्रह के दिलचस्प प्रानी है कितना अच्छा मैं भी तेरना चाहता हूँ